पाकिस्तानी सेना द्वारा किये जा रहे बलोच नरसांहार के खिलाफ बलोच समुदाय द्वारा निकाले जा रहे लॉंग मार्च को पाकिस्तानी पुलिश ने राज़ानी इसलामबाद में घुसने से रोक दिया है इस मार्च को रोकने के लिए पुलिश ने वाटर कैनन और आसुगैस का इस्तेमाल किया और बलोच महिलाओं साइद कई लोगों को बलपूर्व गिरफतार भी किया हमारे पास इस लॉंग मार्च में शामिल लोगों के एक्स्क्रूसिफ इंटर्व्यू भी है खास बात यह है कि इतने लंबे समय से चल रहे बलोचों के इस विरोध प्रदर्शन की खबरों को मुख्यधारा की मीडिया में जगा नहीं मिल रही है इतनी बड़ी आवादी पर अत्याचार की कहानी मारवादिकार संगठनों की अटेंशन भी हासिल नहीं कर पाया है जो इसके क्या कारण हो सकते हैं आपको बताते चले कि बलोच समधाय पाकिस्तान के बलोचिस्तान प्रांत में रहते हैं तता पिछले कई दसकों से पाकिस्तानी सेना द्वारा उत्पेडन का सिकार है यही वज़ा है कि बलोचिस्तान में साल 1948 से लेकर अब तक पाकिस्तान के खिलाफ विद्रोह जारी है बलोचिस्तान में पाकिस्ताने सेना बलोचों का सुनियोजी तरीके से नरसाहार कर रही है कई बलोचों को सुरक्षा कर्मियों द्वारा जबरन अगवा कर दिया जाता है जिसके बाद उनका कोई पता नहीं चल पाता कई बलोच आज भी अपने परिवार वालों को ढून रहे हैं तथा कई अगवा हुए बलोचों की आखिर में लास ही मिल पाती है लगातार हो रहे नत्याचारों के खिलाब बलोच समुदाय उठ खड़ा हुआ है और लॉंग मार्च के द्वारा अपने उपर हो रहे नत्याचारों का विरोध कर रहा है इस मार्च की सुरुवात नौवंबर महीने में हुई जब पाकिस्तान की एंटी टेरर यूनिट सी टी डी ने चार बलोच युवाओं का अपरण किया और बाद में उनकी हत्या कर डाली तुरुवत छेत्र मुविस घटना में एक यूवक का नाम बलाच बलोच भी था बलाच की परिवार जनों ने तुरुवत में छोटे स्तर पर अपने बेटे की हत्या के खिलाब प्रदर्शन सुरू किया धीरे धीरे इसमें लोग जुड़ते गए जो अंत में लौंग मार्च में बदल गया पाकिसानी एक्टिविस्ट डॉक्तर महरंक बलोच के अनुसार फर्जी मुटबेड में बलाच बलोच की हत्या के साथ बलोच नर्शाहार के खिलाव चल रहा लॉंग मार्च शिर्व एक प्रोटिस्ट मार्च नहीं बलकि बलोच राष्ट की उम्मीद भी है जो पाकिसानी सेना द्वारा उत्पीडन और शोशन का सामना करकर के ठक गया है बलोच नेताओं को उठा लेना उन्हें अगवा कर लेना वहां पर आम बात हो गई है इसमें प्रमुख पर हम बलोचों के लड़ाई को सुरुवात सही कवर करते रहे हैं बलोचों का पाकिस्तान के खिलाफ विद्रो और अपने हितों को लेकर संगर्स बहुत पुराना है विवाजन के बाद बलोचिस्तान एक आजाद प्रांथ था इसके बाद साल 1948 में पाकिस्तानी सेना ने इसे जबरन पाकिस्तान में मिला दिया हालांकि बलोचों ने इस जबरन कबजे को अस्विकार किया और तुरंत विद्रो की सुरुआत कर डाली तब से लेकर अब तक यह विद्रो अलग-अलग चरणों में सक्री है गौर तलब है कि अपनी आजादी के लिए लड़ रहे बलोचों ने भारत से भी मदद मांगी थी लेकिन ततकाले इन भारतिये प्रधार्वंत्री जवाहरलाल नेहरों ने बलोचों की फुकार को अंदेखा कर दिया था नेहरों अपनी इंटरनेशनलिस्ट वाली चबी को बनाना चाहते थे इसलिए उन्होंने बलोचों की दुरदर्शा पर ध्यान नहीं दिया तथा उनकी भारत में विलाई की मांग को भी खारिश कर दिया अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले दिनों में बलोच लॉंग मार्च क्या आरुख लेती है